हम शुरू से ये पढ़ते आ रहे हैं कि गूगल ने यूज़र्स को बेस्ट रिजल्ट दिखाना है। उसके लिए सर्च क्वेरी तो मैटर करती है, लेकिन यूज़र का कॉन्टेक्स्ट भी मैटर करता है। कॉन्टेक्स्ट में सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो लोकेशन है कि यूज़र कहाँ पे है, उसको उस वक्त उस लम्हे क्या चाहिए होगा, तो गूगल ये चीज़ें बड़ी कंसिडर करता है। तो लोकेशन को अंडरस्टैंड करने के लिए और उसको बेटर रिजल्ट दिखाने के लिए गूगल लोकल रिजल्ट्स को पहले लेकर आता है और इंटरनेशनल रिजल्ट्स को बाद में लेकर आता है। तो फॉर एग्जांपल अगर आप एक मार्केट में खड़े होकर पिज़्ज़ा रेस्टोरेंट ढूंढें या कोई और रेस्टोरेंट ढूंढें, क्या आपको लाहौर के अंदर लाहौर के रेस्टोरेंट चाहिए होंगे या लाहौर के अंदर आपको न्यूयॉर्क के रेस्टोरेंट दिखाए जाएँ? तो यकीनन आपको लाहौर में लाहौर के रेस्टोरेंट चाहिए, या आप जिस भी शहर में हैं, जिस भी लोकेलिटी में हैं, आपको वहीं के रिजल्ट्स आसपास चाहिए होंगे। गूगल ये चीज़ें अंडरस्टैंड करता है और गूगल इसको मेजर भी करता है। डोमेन्स के अंदर भी असल में ये चीज़ वैलिड है। सो इसीलिए जब country based top level domain launch हुई, यानी कि डॉट पी के या डॉट कॉम डॉट पी के, तो ये सारी चीज़ें गूगल ने उसके साथ एसोसिएट की और अब गूगल एक्चुअली में आपको रैंकिंग बेहतर देता है अगर आप लोकल कंट्री लेवल डोमेन्स रखेंगे। सो फॉर एग्जांपल मैं अपने स्टोर की बात करूं, हमारा जो A B C mobile store है उसकी डॉट कॉम डोमेन है। अब डॉट कॉम एक जेनेरिक ग्लोबल डोमेन है। सो अगर मेरा बिजनेस ग्लोबल है तो डॉट कॉम रखना समझ आती है, लेकिन अगर मेरा बिजनेस सिर्फ Pakistan में है तो आपके ख्याल में इन दो डोमेन में से कौन सी डोमेन बेहतर है? क्या A B C mobile dot com बेहतर लग रही है आपको या A B C mobile dot P K बेहतर लग रही है आपको? तो आपको जो भी लगे, बेसिकली डॉट पी के बेहतर है क्योंकि गूगल इसको प्रेफर करता है। गूगल ये समझता है कि अगर आप पाकिस्तानी बिजनेस हैं और अगर आप पाकिस्तानी ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं तो आपको पाकिस्तानी डोमेन रखनी चाहिए। इससे लोगों को भी एसोसिएशन होती है कि भाई लोकल बिजनेस है और ये मेरी ज़्यादा नीड पूरी कर सकता है, ना कि ग्लोबल बिजनेस जिसको शायद पता भी ना हो कि Pakistan में उसको यूज़र उसको चाहिए कुछ डेटा वगैरह, या वो उनका फोकस ही ना हो आपका कंट्री। सो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखने में तो बज़ाहिर एक छोटी सी चीज़ लग रही है, लेकिन गूगल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और गूगल आपको रैंकिंग बूस्ट देता है। तो मैं आपको इसके इसकी एग्जांपल इस तरह से दे सकता हूँ कि अगर दो वेबसाइट्स हैं A B C mobiles dot com और X Y Z mobiles dot P K, तो Pakistan में अगर ऑडियंस सर्च कर रही है, आप जितनी मर्जी seo दोनों पे कर लें, मतलब दोनों पे बराबर seo करें, तो जो एक रैंकिंग फैक्टर है ना वो लोकल डोमेन का, उसको आप बीट नहीं कर सकेंगे। वो विन कर जाएगा लोकल मार्केट, पाकिस्तानी मार्केट में कि उसकी डोमेन भी लोकल थी, चाहे कि आपकी बाकी सारी SEO एफर्ट सेम थी, आपने सेम ऑप्टिमाइजेशन की, सब कुछ सेम किया, लेकिन चूंकि उसकी डोमेन लोकल थी, गूगल उसको पहले रैंक करेगा, आपको वो कम नंबर देगा क्योंकि आपने डोमेन लोकल बॉदर नहीं किया कि आप अपने उस कंट्री में या उस ऑडियंस के लिए आप अपनी डोमेन जो है बाय कर सकें। तो यहाँ पर।
एक चीज़ आपने ध्यान में रखनी है कि आपने जिस भी मुल्क में बिज़नेस कर रहे हैं, आपने कोशिश करनी है कि उसकी लोकल डोमेन लेनी है। अक्सर क्लाइंट को पसंद नहीं आ रही होती कि भाई हम कोई और डोमेन लें। मैंने आपको पहले कहा कि आप डोमेन नेम ना चेंज करवाएं क्योंकि हर एक का बिज़नेस अपना उसका नाम होता है, उस पर आप बहस ज़्यादा नहीं कर सकते, वो रखना चाहें तो रख सकते हैं। मैंने आपको ये भी कहा कि आप डब्ल्यू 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 ना निकालें अगर वो नहीं चाहते निकालना, क्योंकि इसमें इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं आपको इस पे कहूँगा कि इस पे आप ज़रूर उनसे ज़िद करें, इसलिए कि ये आपकी SEO बेहतर करेगी। अगर आप यूएस के अंदर हैं तो डॉट कॉम चलाने की बजाय डॉट यूएस लें ताकि आप डॉट कॉम की जगह डॉट यूएस को रैंक करवा सकें। होता ये है कि अगर आप मल्टीपल कंट्री में बिजनेस कर रहे हैं तो हर कंट्री की डोमेन लेते जाएं। अगर आप Pakistan में हैं तो डॉट पी के लें, अगर आप यूएई में हैं तो डॉट ए ई लें। चूँकि आपका ब्रांड है और डॉट कॉम भी आपको चाहिए तो आप डॉट कॉम भी अपने पास रखें ताकि वो कोई और ना ले ले, वो भी ब्रांड आपके पास रहे। सो आपने जब भी बिज़नेस करना है अपने लोकल कंट्री की डोमेन लाजमी लेनी है। और जब SEO की बात आएगी, जब आप SEO करेंगे तो ये कोशिश करनी है कि लोकल डोमेन पे SEO करें, डॉट कॉम को रीडायरेक्ट कर लें, जो कि मैंने 301 रीडायरेक्ट पहले बताया था आपको। आप वो 301 रीडायरेक्ट लगा लें कि अगर कोई A B C mobiles dot com खोले तो automatically A B C mobiles dot P K पे ही लैंड करे, और डॉट पी के की होने की वजह से आप बाकी वेबसाइट से ऊपर आ जाएंगे जो डॉट कॉम में ही पाकिस्तानी ऑडियंस को टारगेट कर रही होंगी।